Hello, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम एक और method कवर करेंगे Python का, जो है isdigit. ठीक है, तो यहाँ पे मैंने इसके लिए कुछ सिनेरियोज क्रिएट किए हुए हैं। वन बाय वन हम सब सिनेरियोज को देखेंगे और समझेंगे कि कैसे हम isdigit का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो पहला सिनेरियो पे फोकस करते हैं। यहाँ हमने क्या किया, लाइन नंबर नाइन पे हमने एक स्ट्रिंग बनाया जिसमें हमने one two three four five को स्टोर किया और उसको एज इट इज़ प्रिंट कर दिया। तो जो जैसे हम हर सेशन में करते हैं कि पहले हम आउटपुट में एज इट इज़ दिखाएंगे, फिर before method use, after method use जो रहता है वो दिखाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या किया, before method use as it is text को प्रिंट कर दिया किसी भी मॉडिफिकेशन से पहले। अब हम क्या कर रहे हैं, उसके बाद वाले लाइन में हम isdigit का यूज़ करते हैं। तो उसका सिंटेक्स क्या होगा, आपको लिखना है टेक्स्ट डॉट isdigit. तो ये क्या करता है, ये एक बुलियन वैल्यू को रिटर्न करता है। तो किसी भी बुलियन वैल्यू को आप स्ट्रिंग में कॉन्कैट नहीं कर सकते जब तक आप उसमें स्ट्रिंग से उसको कन्वर्ट नहीं करोगे। तो हमने str से इसको कन्वर्ट किया और इस स्ट्रिंग से कॉन्कैट करके बैकस्लैश एन लगाया लाइन चेंज करने के लिए। तो ये क्या होगा, isdigit से एक जो भी बुलियन वैल्यू आएगी वो इससे अटैच हो जाएगी कि isdigit, तो यहाँ पे ट्रू फॉल्स जो भी होगा और फिर नेक्स्ट लाइन पे चला जाएगा। तो isdigit method करता क्या है, जो भी हम उसमें वेरिएबल को यूज़ कर रहे हैं, जैसे मैंने यहाँ पे टेक्स्ट डॉट isdigit किया तो मैं टेक्स्ट को यूज़ कर रहा हूँ, तो टेक्स्ट में ये चेक करेगा कि जो भी वहाँ पे स्ट्रिंग में स्टोर है करेक्टर, क्या वो डिजिट है। अगर डिजिट है, सभी डिजिट है तो वो रिटर्न करेगा ट्रू, अगर सभी डिजिट नहीं है तो वो रिटर्न करेगा फॉल्स। ठीक है, तो बस ये इस चेक इसके लिए हम यूज़ में लेते हैं कि कभी भी हमारे को कोई ऐसा डेटा आ रहा है जो हमें वेरीफाई करना है कि क्या हम उसको न्यूमेरिक में कन्वर्ट कर सकते हैं, क्या वो न्यूमेरिक है, तो उस केस में हम isdigit का यूज़ करते हैं। तो इसको सेव करते हैं, इसका पहला आउटपुट देखते हैं। कंट्रोल शिफ्ट टिल्ड किया मैंने प्रोग्राम का टर्मिनल ओपन करने के लिए। अब यहाँ पे प्रोग्राम को रन करेंगे। सेशन पाई आपको लिखना है इस तरह से Python स्पेस सेशन 18.py और फिर आपको एंटर हिट करना है। तो ये क्या करेगा, सारे आउटपुट को प्रिंट कर देगा सारे सिनेरियोज के लिए। तो हम फर्स्ट पे फोकस करते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ आ रहा है, isdigit ट्रू आ रहा है। ट्रू सही है क्योंकि वन टू थ्री फोर फाइव सभी डिजिट न्यूमेरिक है, तो हमने रिटर्न कर दिया ट्रू, इस function ने रिटर्न कर दिया ट्रू। अब हम देख ट्रू करा। अब हम देखते हैं सेकंड सिनेरियो। सेकंड सिनेरियो में हमने यहाँ पे वैल्यू रखी है 42.5। क्या ये डिजिट है? तो अगर हम देखें तो ये न्यूमेरिक डिजिट नहीं है, यहाँ पे डॉट का यूज हो रहा है, तो वो एज इसको कैरेक्टर ही समझता है। तो अगर मैं पेज डाउन करूँ तो आपको दिखेगा यहाँ पे रिटर्न हो रहा है फॉल्स। ठीक है, क्योंकि वो एज ए कैरेक्टर उसको कंसिडर कर रहा है, वो डिजिट नहीं है, सिंबल है, वो डिजिट नहीं है, तो वो उसने फॉल्स रिटर्न किया। नेक्स्ट वाले में हम देखें तो यहाँ पे हमने क्या स्ट्रिंग ही यूज़ किया हुआ है, हेलो वर्ल्ड, तो यहाँ तो कुछ डिजिट नहीं है, तो इस केस में भी वो फॉल्स रिटर्न करना चाहिए, जो वो रिटर्न कर रहा है फॉल्स। अच्छा, अगर ऐसा कर दें हम यहाँ पे इस जगह पे मैं वन टू थ्री भी डाल दूँ जो खुद डिजिट है, तो क्या वो रिटर्न करेगा ट्रू? एक बार रन करते हैं इसको वापस से इसके लिए।
Python session eighteen dot py और अब अगर हम hello world one two three five तो भी वो फॉल्स रिटर्न कर रहा है क्योंकि इसमें आधी चीज़ तो डिजिट है, पर आधा स्ट्रिंग भी है तो वो फॉल्स रिटर्न करेगा। फोर्थ सिनेरियो देखते हैं। फोर्थ सिनेरियो में क्या किया हमने टेन थाउज़ेंड रखा बट कॉमा के साथ तो क्या वो कॉमा को कंसिडर करेगा? कॉमा को भी कंसिडर नहीं करेगा, वो रिटर्न करेगा फॉल्स ही, क्योंकि वो भी isdigit नहीं है। ठीक है? तो ये कुछ बेसिक सिनेरियोज हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं और जिनके लिए हम यूज़ करते हैं isdigit method को। ये तभी आप यूज़ में मोस्टली लोगे, जैसे मान लो आपके पास कोई रजिस्ट्रेशन फॉर्म से डेटा आ रहा है और आपको चेक करना है कि जैसे अगर हमने कोई मोबाइल नंबर का फील्ड रखा है तो वो वहाँ पे सिर्फ नंबर ही होना चाहिए, है ना, उसमें कोई कैरेक्टर स्ट्रिंग नहीं होना चाहिए। तो उस जगह पे हम इसका यूज़ कर सकते हैं और इसके यूज़ के थ्रू हम पता कर सकते हैं कि वो जो यूज़र ने इनपुट किया वो क्या वो सिर्फ डिजिट रिलेटेड डेटा है या उसमें कुछ स्ट्रिंग भी है, तो वो ट्रू फॉल्स रिटर्न करेगा और उससे आप अपना प्रोग्राम का फ्लो डिसाइड कर सकते हो। सो आई होप ये सेशन आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट सेशन में हम बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.